फ्रेंड्स BS6 गाड़ियों में जब आप इग्निशन ऑन करते हो तो ये वाला जो Engine Warning Light जलता है, ये खतरे की घंटी है, इसे बिल्कुल इग्नोर नहीं करे। Hello friends, welcome to MECHANICAL TECH HINDI। Friends, अगर आपके पास BS6 fuel injected bike या Scooter है, या अगर BS6 नहीं भी है, Fi Bike या Scooter है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको Engine Warning Light के बारे में बताने वाला हूं। देखो, इस तरह की गाड़ियों में जब हम लोग इग्निशन को ऑन करते हैं तो ओडोमीटर में हमें ये वाला जो लाइट है वो ग्लो करता हुआ दिखाई देता है। कई बार ये दो तीन सेकंड में ग्लो करने के बाद ऑफ हो जाता है। कुछ गाड़ियों में क्या होता है कि जब इंजन को स्टार्ट करते हैं उसके बाद ये ऑफ होता है। और ये जो Engine Warning Light है इसे कई बार Check Engine Light भी कहा जाता है, engine malfunction light, engine troubleshoot light, इस तरह के नामों से पुकारा जाता है। अब देखो, नाम आप कुछ भी कर लो, लेकिन काम इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम लोग ये गलती करते हैं कि जब उन वो गाड़ी को चला रहे हैं, अपने Bike या Scooter को चला रहे हैं और ये जो लाइट है ये ग्लो कर गई, ये लगातार जलते ही जा रहा है, ये बुझ नहीं रहा है, उस टाइम पे बहुत से लोग इसे इग्नोर करते हैं कि भाई ये क्या है, इतनी सारी लाइट्स को दे दिया गया है, सब जल रहा है, कभी ये जलता है कभी वो जलता है, पता नहीं ये क्या है, और इसे इग्नोर करते हैं और अपनी गाड़ी को चलाते रहते। ये बहुत ही गलत है। बहुत से लोग जब ये Engine Warning Light ग्लो करता तो घबरा से जाते हैं कि इंजन को स्टार्ट करे कि नहीं करे, अपनी गाड़ी को चलाए कि नहीं चलाए, ये भी गलत है। तो एक्चुअली में ये जो Engine Warning Light है ये होता क्या है, इसे क्यों दिया जाता है? एक बार जब ये लगातार जल रहा है उसका मतलब हमें कौन सी वो जानकारी बता रहा है और उस टाइम पे हमारे Bike या Scooter के इंजन और बाकी चीजों में क्या प्रॉब्लम है, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही अगर ये लगातार जल रहा है तो उस टाइम पे क्या आपको अपनी गाड़ी को चलाना चाहिए, नहीं चलाना चाहिए, कितना चलाना चाहिए, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें। आप फ्रेंड्स, अगर ये Engine Warning Light आपकी गाड़ी में लगातार जल रहा है तो ये Engine Warning Light आपके गाड़ी के किसी भी मैकेनिकल फेलियर की कोई भी जानकारी नहीं देता। आप इस बात का ख्याल रखें। ये Engine Warning Light इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हमें जो इलेक्ट्रिकल फेलियर है उसकी जानकारी देता है हमारी गाड़ियों की, और उन इलेक्ट्रिकल फेलियर के वजह से अगर इंजन में कोई प्रॉब्लम हो रहा तो उसकी भी जानकारी देता है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। देखो, मैकेनिकल फेलियर में क्या हो गया, अगर हम लोग इंजन के अंदर की बात करें तो वाल्व क्लियरेंस हो गया, इसके अलावा टाइमिंग चेन हो गया, ऑयल लीकेज हो गया, इस तरह से जो वाल्व सील वगैरह हो गया, गैस्केट हो गया, piston, piston ring, crank shaft, cam shaft, अगर क्लच प्लेट जला हुआ, अगर गियर बॉक्स में प्रॉब्लम है, इंजन से बाहर निकल के देख लो तो अगर चेन बहुत ज्यादा ढीला है, या फिर जो एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर, जो हमारा सॉकर्स वगैरह हो गए, इनकी कोई भी जानकारी ये जो हमारा Engine Warning Light है वो नहीं देता। आप इस बात का ख्याल रखें। इन शॉर्ट, जिन चीजों को मैकेनिकली मेंटेन करते हैं उसकी जानकारी हमें ये नहीं देता है। साथ ही फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगा कि हालांकि आज के टाइम पर जो BS6 Bike या Scooter आ रहे हैं, कहने को तो ये अभी भी मैकेनिकल मशीन ही है, लेकिन ये पहले की तरह रफ एंड टफ मजबूत नहीं है। आज के टाइम पे ये गाड़ियां बहुत हद तक कमजोर सी हो गई है, नाजुक हो गई है। तो ऐसे में जरूरत है कि अगर आप इन्हें अच्छी तरह से मेंटेन करना चाहते हो तो मेंटेनेंस की सारी जिम्मेदारी मैकेनिक के ऊपर में छोड़ दोगे तो काम नहीं चलेगा। इसमें आपकी मदद करेगा ये जो हमारा आप देख रहे हो आप CaRPM GaragePro OBD स्कैनर।
ये काफ़ी हद तक आपके अपनी गाड़ी के बहुत सारे जो फंक्शन है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, उसे इंडिकेट करता है। इसे यूज़ करना भी बहुत ही आसान है। अभी सेल चल रहा तो आपको पंद्रह परसेंट का discount मिल जाएगा। और कैसे यूज़ करना मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेंड्स, सिंपली आपको इस ओबीडी स्कैनर को कार या फिर Bike के ओबीडी पोर्ट से लगाना है। अगर आपके Bike में ओबीडी पोर्ट नहीं दिया गया है तो आप इस कनेक्टिंग केबल का यूज़ कर सकते हो जो कि ओबीडी स्कैनर के साथ ही आता है। इसके बाद आप GaragePro App के हेल्प से कई सारे अलग अलग फंक्शन परफॉर्म कर सकते हो। जैसे कि ट्रैक मोड की बात कर ले तो ये आपको बताता है कि आपकी Bike जीरो से चालीस, जीरो से साठ, जीरो से अस्सी इस तरह के स्पीड को कितने टाइम में अचीव करती है। यहाँ पे लाइव डेटा का भी ऑप्शन है जहां से आप speed, RPM, battery voltage, engine load, throttle position, intake air temperature, engine run time, control module voltage, इन सब का लाइव डेटा देख सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पे आप बेसिक स्कैन भी परफॉर्म कर सकते हो और बेसिक स्कैन के अलावा यहाँ पे फुल स्कैन की भी फैसिलिटी दी गई है जहां पे आप अपने कंप्लीट इंजन और सारे मॉड्यूल्स को हंड्रेड परसेंट फुल्ली स्कैन कर सकते हो। अगर कोई एरर होगा तो आपको एरर कोड दिखाई देगा। साथ ही यहाँ पे जितने भी फॉल्टी कोड्स हैं वो आप क्लियर भी कर सकते हो। स्कैन रिपोर्ट आप यहाँ ऐप में भी देख सकते हो। इसके अलावा ये जो रिपोर्ट है वो आपको मेल में भी मिल जाता है। Bike वेरिएंट का जो प्राइस है वो है दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। कार्स के लिए कई अलग अलग वेरिएंट में आपको ये ओबीडी स्कैनर मिल जाता है जो कि अलग अलग बेनिफिट्स के साथ आता है और उनका प्राइस रेंज भी अलग अलग है, तो आप अपना जो यूजेस है उसका अकॉर्डिंग इन्हें चुन सकते हो। साथ ही आप spare parts by garage pro इस ऐप को भी डाउनलोड कर ली, यहां से आप अपने कार के लिए Spare Parts को ऑर्डर कर सकते हो। ऐप और वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब ये जानकारी देता है हमें किसकी इलेक्ट्रिकल फेलियर की, मैं आपको बताता हूं, वो समझाता हूं। देखो, इन गाड़ियों में क्या है कि ईसीयू यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट है उसे दिया जाता है और ये ईसीयू एक तरह से हमारी इन गाड़ियों का ब्रेन होता है, एक कंप्यूटर होता है। यहाँ पे सारा डेटा हमारी गाड़ियों का पहले से ही कंपनी के द्वारा प्रोग्राम करके फीड करके दिया जाता है और ये जो ईसीयू है वही जब किसी भी तरह का इलेक्ट्रिकल फेलियर, कोई प्रॉब्लम इंजन का जो डिटेक्ट कर लेता है तो वही ईसीयू जो है वो हमारे डैशबोर्ड जो होता है, जो ओडोमीटर होता है हमारी गाड़ियों का, वहां पे इस Engine Warning Light को ग्लो कर देता है, उसे जला देता है। अब इलेक्ट्रिकल फेलियर कौन कौन से आप ये पूछोगे, मैं आपको बताता हूं। देखो, एक तो यहाँ पे बहुत सारे सेंसर्स को अब दे दिया गया जो कि पहले की गाड़ियों में नहीं होता था, जैसे कि engine temperature sensor, oxygen sensor, इसके अलावा throttle position sensor, map sensor, crankshaft sensor, camshaft sensor, इसके अलावा यहाँ पर आप देख लोगे तो यहाँ पर आपको साइड स्टैंड सेंसर, इस तरह के बहुत सारे सेंसर्स को दिया जाता है। और इनमें से अगर कोई भी एक सेंसर है जो वो खराब हो जाए, वो सही से या तो काम नहीं कर रहा, उसमें किसी भी तरह का वायरिंग जो उसका तार वगैरह वो कट गया, इन शॉर्ट सेंसर में अगर कोई भी प्रॉब्लम होगा और वो सेंसर से डेटा ईसीयू को नहीं मिल रहा है और जब देख रहा है कि ईसीयू के भाई भाई वहां से लगातार जो है सेंसर से डेटा नहीं आ रहा है, उसके बाद ईसीयू क्या करता है कि भाई आपका जो ओडोमीटर है वहां पे इस लाइट को जला देता है और उससे आपको बता रहा है कि हो सकता है कि प्राइमरी, पहला मैं बता रहा हूं कि हो सकता है कि किसी ना किसी एक सेंसर में जो आपकी गाड़ी में दिया गया उसमें प्रॉब्लम है तो आपको उसे ठीक करा लेना चाहिए। अब तो सेंसर वाली बात हो गई। सेंसर के अलावा क्या क्या अगर ईसीयू ये डिटेक्ट करता है कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो सही से पावर को ही प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। अब पावर चाहे इलेक्ट्रिकल फेलियर हो चाहे मैकेनिकल फेलियर हो, उससे मतलब नहीं है। अगर पावर में परफॉर्मेंस में इशू आ रहा है, एकदम से देखा जा रहा है कि माइलेज जो ड्रॉप है ईसीयू उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, माइलेज को इंप्रूव नहीं कर पा रहा है, इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। यहाँ पे यह भी देखा जा रहा है, ईसीयू देख रहा है कि भाई जो थ्रॉटल ले रहे हो आप उसके अकॉर्डिंग आपको स्पीड नहीं मिल रहा है। इन शॉर्ट इंजन का परफॉर्मेंस पावर वाला अगर प्रॉब्लम है वो ईसीयू को मालूम चलता तो भी ईसीयू क्या करता है कि इसे जो जला देता है कि भाई देख लो हो सकता है कि इंजन में किसी भी तरह का प्रॉब्लम है। अगर ऐसा हो जाए कि जो फ्यूल इंजेक्टर है, क्योंकि देखो यहाँ पर फ्यूल पंप और मोटर वगैरह को भी दिया जाता है, तो फ्यूल इंजेक्टर अगर सही टाइम पे फ्यूल को स्प्रे नहीं कर पा रहा है और उसका जो सेंसर है उसमें किसी तरह का प्रॉब्लम है तो भी ये लाइट आपको जलता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा अगर ईसीयू ये देखेगा कि बार बार ज़्यादा पेट्रोल जल रहा है और उसके वजह से जो एग्जॉस्ट सिस्टम है जहां से धुआं निकलता है, कंप्लीट साइलेंसर वगैरह हो गया, उस सिस्टम में अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, कैटालिटिक कन्वर्टर में किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, तो भी क्या करता है कि इंजन से जुड़े हुए इस पार्ट के प्रॉब्लम की वजह से भी क्या करता है कि जो हमारा ईसीयू है वो जो हमारा लाइट है, ये जो हमारा Engine Warning Light है, इसे जला देता है। तो ये सारे प्रॉब्लम जो है सेंसर हो गया, एक्चुएटर हो गया, और खास करके मैं आपको स्पार्क प्लग के बारे में बताना चाहूंगा कि स्पार्क प्लग का जो कंप्लीट जो वायरिंग वगैरह हो गया, जो इग्निशन कॉइल हो गया, इस सिस्टम में भी अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है और स्पार्क सही से एमिट नहीं हो रहा तो भी कुछ केसेस में देखा गया है कि भाई क्या है कि जो Engine Warning Light है वो ग्लो करता है, वो जलने लगता है। इसके अलावा ईसीयू खुद का भी प्रॉब्लम आपको बताया जाता है कि ईसीयू में अगर किसी भी तरह के अपडेट की जरूरत है या ईसीयू में किसी भी तरह का मैल फंक्शन हो गया, ईसीयू सही से काम नहीं कर रहा है, तो भी ये आपका जो है वो Engine Warning Light, जो Check Engine Light है, वो आपको अपने ओडोमीटर में देखने को मिलेगा। आप समझ जाओ इलेक्ट्रिकल फेलियर और इंजन का जो प्रॉब्लम वगैरह है उनके वजह से आपको ये जो Engine Warning Light है ये जलता हुआ दिखाई देगा। अब यहाँ पे सवाल आता है कि एक बार ये जल जाए तो हमें क्या करना चाहिए, क्या बहुत डेंजर वाली बात है? तो जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया, अच्छे से समझाया कि भाई मैकेनिकल फेलियर की वजह से ये लाइट नहीं जलता है। तो अगर आप अपने Bike या Scooter के इंजन को स्टार्ट कर लोगे या कुछ समय के लिए चला भी लोगे तो उससे तुरंत एकदम सडनली कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन चूंकि ये किसी बड़े प्रॉब्लम को भी इंडिकेट करता है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर ये जलता हुआ दिखाई दे तो आप इसे काफी लंबे समय तक इग्नोर नहीं करें। जितना जल्दी हो सके पॉसिबल है, एक दिन, दो दिन, चार दिन, सप्ताह भर के अंदर ही आप कोशिश करना कि आप ऑथोराइज सर्विस सेंटर चले जाए, वहां पे चेक करा ले कि किस वजह से जल रहा है और जिस वजह से ये जल रहा है सिर्फ इसे रीसेट नहीं कराए। ऐसा नहीं कि रीसेट करा के आप आ जाओ, जिस भी प्रॉब्लम की वजह से ये जला है उसे आप ठीक करा लोगे तो वो आपके लिए बेहतर होगा। इसे बिल्कुल आप इग्नोर नहीं करें, तुरंत एकदम सडनली आपको प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर काफी लंबे समय तक इग्नोर करते रहोगे, चलाते रहोगे, तो उससे इंजन, इंजन के बहुत सारे पार्ट्स, इंजन का परफॉर्मेंस, माइलेज और बहुत सारी चीजों को मेजर नुकसान हो सकता है। और कई बार ये आपकी राइडिंग को अनसेफ भी बना देता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बहुत सारे इलेक्ट्रिकल पार्ट्स के फेलियर के होने की वजह से एकदम से हो सकता है कि आप जब गाड़ी को चला रहे हो तो आपको वहां पे प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से एक्सीडेंट वगैरह भी हो सकता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि लंबे समय तक आप इसे बिल्कुल इग्नोर नहीं करें।
उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको Engine Warning Light के बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.